चार पाँच छः सात आठ आठ गए। आठ
ये पुट्ठी कौन बनाया है?
भैया।
कागज़ का। Hello friends, welcome to my channel. और अभी देखिए आज मकर-संक्रांति है और मैं नहा धो के रेडी हो गई हूँ और मैंने पूजा भी कर लिया है अपने घर में। और जो तिलकुट होता है आज के दिन का मेन चीज़ होता है। वैसे तो दही चूड़ा भी मॉर्निंग में खाया जाता है, लेकिन जो तिल की बनी चीज़ें होती है वो हम भगवान जी के यहाँ अपने घर में ही भोग लगाते हैं और उसके बाद फिर हम लोग खाते हैं तिलकुट से बनी चीज़ें। मैंने आ, मतलब कि अभी कुछ बनाया नहीं है क्योंकि सुबह हमारे इधर ना दही और चूड़ा मिक्स करके खाते हैं और दही और चूड़ा मिक्स करके खाते हैं। उसके बाद फिर बाद में खिचड़ी बनती है। क्या है और अभी मुझे ठंड लग रही है तो मैं जा रही हूँ धूप में बैठने के लिए। और फिर दोनों बच्चे पहले ही नहा लिए थे, मुझे ये थोड़ा सा लेट हो गया है सबको तैयार करने में, घर की सफाई करने में। तो अब मैं भी जा रही हूँ कुछ खाने के लिए। तो यहाँ देखिए हम लोग खाने पीने की तैयारी ही कर रहे थे कि यहाँ पर ना जैसे कि मशीन में कुछ कपड़े थे तो मैंने सोचा कि इनको मैं निकाल देती हूँ और धूप में रख दूँगी। फिर क्या होता है ना कि धूप में बैठने के बाद फिर जैसे कि सुबह से मैंने पानी में ही काम किया है, पानी का तो अभी विंटर बहुत ज़्यादा है और धूप में बैठने के बाद फिर ठीक लगता है, ठंड नहीं लगती है, बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा कि मैं इसे निकाल के रख देती हूँ, फिर एक ही बार हम लोग बैठेंगे और फिर आ, हम लोग दही चूड़ा खाएंगे और तिलकुट खाएंगे। हस्बैंड यहाँ पर ना वो लोग वो खा लिए थे क्योंकि वो और बच्चे पहले ही नहाए थे, तो वो जा रहे हैं मार्केट कुछ सामान लेने के लिए ही जा रहे हैं। आज वो ऑटो नहीं चलाएंगे क्योंकि त्यौहार है और त्यौहार में सब अपने घर पर ही रहना पसंद करते हैं। तो इनको भी आ, मतलब कि त्यौहार है तो फिर आज के दिन इनका छुट्टी। तो फिर ये अभी सामान लेने के लिए गए हैं मार्केट। और आप सब सोच रहे हैं ना मैं काम कि मेरा इतना लेट आज कैसे हो गया है, क्योंकि लेट तो जैसे कि सुबह अगर त्यौहार रहता है तो हम लोग तैयारी करते हैं पहले, फिर नहाना धोना, फिर ठंड है उसके वजह से और मतलब कि पानी से डर ही लगता है हम लोग को, हम सब जानते हैं। तो फिर यहाँ पे ना ये जो मैंने साड़ी पहनी है, ये साड़ी तो बहुत हल्की है वज़न में, लेकिन इसको मतलब कि मैं इसको क्यों नहीं पहनती हूँ वो भी मैं बता देती हूँ। इसे मैं पहन नहीं पाती हूँ, इसके जो प्लेट्स वगैरह है ना मुझसे बनते नहीं है जल्दी। मैंने ये साड़ी वैसे तो मैं दस मिनट में या फिर पाँच छः मिनट में ही एक साड़ी पहन लेती हूँ, लेकिन ये साड़ी पहनने में करीब मुझे आधा घंटा ज़्यादा लग गया है।
क्योंकि इसके प्लेट में बनाती हूँ तो मुझसे बनते नहीं हैं और इतना मतलब कि ये ना थोड़े से फूल फूल जाते हैं और जिस ये वाले कपड़ा मुझे पसंद ही नहीं है जो फूला फूला रहता है, जो बैठ जाता है वो मुझे अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश की थी कि मैं अच्छे से ही पहनूँगी, लेकिन ना ये बैठता नहीं है। तो जो लोग ये साड़ी का कपड़ा है ना तो जो इस साड़ी को पहनने की जिनकी हैबिट है, वो लोग अपना जैसे कि पहनने की आदत है, वो लोग पहन लेते हैं। मुझसे तो पहनता ही नहीं है। जैसे मैंने अभी आंचल का प्लेट मैंने देखी कितने <laughs> बेकार से ये किया हुआ है। तो मतलब ऐसे ही मैं पहनी हूँ बहुत मुश्किल से, इसीलिए मैं ये साड़ी ना मेरी रखी रखी रह जाती है। उसके बाद हमने दही चूरा खा लिया था, फिर थोड़ा सा हमने आराम किया धूप में ही बैठकर और बच्चे भी खा लिए थे, वो लोग चले गए थे छत पर पतंग उड़ाने के लिए। और यहाँ पर ना मैं खिचड़ी बना रही हूँ तो खिचड़ी बनाने के लिए मैंने सबसे पहले दाल, थोड़ी सी उसमें मिक्स दाल थी, चने की दाल और काली उड़द की दाल और अरहर की दाल मतलब जो भी मेरे पास अभी अवेलेबल है वो सारी दाल थी, उसको मैंने मिक्स करके धो दिया है, पानी में डाल दिया है और थोड़ा सा उसमें हल्दी, नमक डालकर मैं इस दाल को पहले पका लूँगी और जब तक वो दाल पकेगी कम से कम पाँच दस मिनट, उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने उसमें चावल भी डाला है। तो चावल और दाल को मिक्स करके मैंने धो दिया था साथ में ही और उसमें डाल के मैंने छोड़ दिया है। और उसके बाद यहाँ पर ना मैं सब्ज़ी अभी उसी में डालने के लिए यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मटर है, फूलगोभी है, गाजर है और आ, मतलब कि यहाँ पे आ, कुछ कुछ सब्ज़ियाँ मैंने देखी यहाँ पे रखी हुई है। तो ये सब मैंने कट करके इसे वॉश कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पर ना देखिए मिर्च मैंने ज़्यादा काटा है क्योंकि मुझे पकौड़ी बनाने थे तो उस वजह से मैंने पहले ही काट के रख लिया है। यहाँ पर कढ़ाई में मैं खिचड़ी बनाने की ही तैयारी के लिए यहाँ पर सब्जियों को पहले मैं अलग से इस बार भूनूँगी क्योंकि आ, क्या होता है ना हम जब भी खिचड़ी बनाते हैं तो पहले हम सब्जियों को भून लेते हैं तो ना आ, उस मतलब थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लगता है। और अभी मैंने इस बार क्या किया है कि मैं अब कढ़ाई में इन सब्जियों को भून लूँगी। पहले ऐसे ही बिन इसमें कुछ भी मैं नहीं डालूँगी, जो मैंने तेल डाला है, प्याज डाला है, उसके बाद बस इस सब्ज़ी को ऐसे ही मैं भूनूँगी। और जब तक भूनूँगी जब तक ये पूरे अच्छे से आधा पक ना जाए, बस थोड़ा सा जो कच्चा रहता है उसको मैं रहने दूँगी। और फिर उसके बाद मैं ना उधर देखिए खिचड़ी बन रहा है तो उसे भी मैं देख रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मसाले वगैरह डालकर मैंने इसको अच्छे से कढ़ाई में भून लिया है। उसके बाद अब मैं इसे चावल में डाल दूँगी, जहाँ दाल और चावल उबल रहे हैं। तो देखिए मैंने इसको ज़्यादा पकाया नहीं है, बस इसे मैंने भूना है सब्ज़ी को। और अगर मैं पहले भूनती हूँ ना तो क्या होता है वो भी मैं बता देती हूँ, क्योंकि ना जैसे कि हम भूनते हैं ना तो चावल के साथ बहुत ज़्यादा फूल गोभी गाजर वगैरह ना पक जाते हैं। तो मेरे घर में भी इतनी ही सब्जियाँ थी तो यही मैं डाल रही हूँ। और ज़्यादा पकने के कारण ना ही तो फूल गोभी का टेस्ट आता है, ना ही तो मटर का टेस्ट आता है। तो इसीलिए मैं ना ये सब्ज़ी अलग से भून कर डाल रही हूँ। और ये देखिए अभी इसको मैं पाँच मिनट धीमी आंच में ऐसे ही करके छोड़ दूँगी तो वो धीरे धीरे खिचड़ी बनती जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं खिचड़ी में छौंका लगाने के लिए प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और लाल मिर्च सूखी वो मैंने यहाँ पर भून रही हूँ अच्छे से। और उसके बाद जैसे ये भून जाएगा पूरा तो ये देखिए मैंने ये वाइट वाला तिल लिया है, ये तिल भी मैं इसमें डाल दूँगी। और इसी, इसीलिए इसको कहा जाता है तिल खिचड़ी, आज के दिन जो बनाया जाता है। वैसे इस तिल को हम चावल में भी डाल देते हैं कोई कोई। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है और अब मैं इस खिचड़ी को अच्छे से ऐसे ही छोड़ दूँगी पाँच मिनट के लिए। और मैं बच्चों को पहले बुला लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मेरा गर्मा गर्म खिचड़ी बन के तैयार हो गया है। और मुझे ऐसे ही थोड़ा सा ना पतला ग्रेवी वाला खिचड़ी अच्छा लगता है। तो अभी मैं बच्चों के लिए खाना यहाँ पर परोस रही हूँ और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट ये खिचड़ी बनी थी। और फूल गोभी जो थे ना वो ज़्यादा पके नहीं थे, इस वजह से और ज़्यादा इसका मतलब बीच बीच में जहाँ फूल गोभी गाजर मटर मिल रहे थे ना, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट ये लगा था बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर देखिए बच्चों को बुलाकर हम लोग यहीं बाहर अपने आंगन में धूप में ही बैठकर खा रहे हैं। और उसके बाद फिर ना मैं छत के ऊपर जाती हूँ, बच्चे तो चले जाते हैं, इनको मैंने बुला कर लाई हूँ क्योंकि ये खाना पहले खा ले गर्मा गर्म। तो अब देखिए मैं भी थोड़ी देर ना थोड़ा सा यहाँ पर मैं आ गई थी छत के ऊपर। तो छत के ऊपर देखिए मेरे हस्बैंड यहाँ पर पतंग उड़ा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। आसी को फ़ोटो खिंचवाना था पतंग के साथ और आदित्य भी है।
बस हो गया अब कितना खिंचवाइए फ़ोटो करो।
तो यहाँ पर देखिए <laughs> वो सब लोग पतंग उड़ा रहे थे और इतनी अच्छी धूप थी ना, धूप का आ, मतलब पतंग तो वैसे मुझे लगता है उड़ाते ही हैं, लेकिन ना धूप का मज़ा लेने के लिए भी शायद लोग बहाना करते हैं पतंग उड़ाना है। और यहाँ पर देखिए मेरे हस्बैंड और कई सारे पतंग ये लोग खाना खाने के बाद हम, मैं आई थी थोड़ी देर के लिए ही, लेकिन बच्चे और मेरे हस्बैंड बहुत पहले ही आके ये लोग पतंग खुद अब मेरे हस्बैंड भी काट रहे थे और ख़ुद इनका भी कट जा रहा था। तो ऐसे करके ना ये पतंग का मतलब सिलसिला चल रहा था। बहुत सारे पतंग ना बच्चे जमा भी कर लिए थे कि जैसे कट के आती है किसी की तो फिर कभी हमारे छत पर गिर जाती है, फिर जो हमारे खाली ज़मीन है ना उसमें तो ये बड़ा सा एरिया है तो यहाँ पर काफ़ी सारे पतंग कट के गिर गए थे तो वो भी जमा हो गए हैं। तो यहाँ पे सुबह से ही बस ये पतंग काटने का सिलसिला चल रहा है और उड़ाने का सिलसिला चल रहा है। सुबह से ही मेरे हस्बैंड यहाँ पे ना मतलब कन्नी जो बांधते हैं पतंग में वो इन बच्चों के लिए रेडी कर रहे थे। और देखिए दोनों बच्चे बहुत ज़्यादा खुश है नए कपड़े पहन के, और आदित्य भी पहना था लेकिन वो अभी खोल चुका है। और यहाँ पर अब मैं जा रही हूँ नीचे क्योंकि धूप में रहते रहते ना नींद लगने लगती है।
तो अभी मैं छत से नीचे आ गई हूँ घर पर और वहाँ पे ना काफ़ी ज़्यादा जैसे कि हम लोग खाना वगैरह खा के गए थे तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नींद लग रही थी क्योंकि सुबह से ही मैं आज जल्दी उठी थी, जल्दी फिर घर के काम निपटाने थे, फिर खाना में बस सिंपल ही मैंने खाना खिचड़ी बनाया, लेकिन एक उत्साह रहता है कि आज त्यौहार है।
और देखिए इतना जल्दी दिन ढल जाता है ना, आजकल के बहुत छोटा दिन होता है, लगता है कि कब सुबह हुआ कब शाम हुआ पता ही नहीं चलता है। तो फिर मैं यहाँ पर कुछ देर के बाद ना ये मूंगफली के थे मेरे पास, तो वो मैं यहाँ पे तल रही हूँ। और मैंने इस बार कुछ भी बनाया नहीं, गुड़ तिलकुट ये सब का अगले साल मैंने बनाया था, इस बार मेरा मन नहीं किया। मेरे हस्बैंड रेडीमेड तिलकुट ही ख़रीद के ले आए थे, फिर हम लोग खाएँ और अभी तक है भी। और यहाँ पर देखिए मूंगफलियों को तलने के बाद यहाँ पर अब मैं प्याज का जो साग होता है, प्याज साग का मैं भजिया तलने वाली हूँ। और बहुत अच्छे लगते हैं प्याज साग का पकोड़े। इस सीज़न में तो खासकर बहुत अच्छा लगता है। इतनी ज़्यादा ठंड लग रही थी अभी बहुत ज़्यादा, तो फिर मैंने सोचा कि चाय और पकोड़े मैं बनाती हूँ, इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। और यहाँ पर मेरा कुछ अभी किचन देखिए कितना मैसी हो रहा है ना, क्योंकि अभी मैं भजिया वगैरह चाय भी बनाऊंगी और ये सब खा पी के हम लोग, मैं पहले पूरा किचन साफ़ करूँगी, उसके बाद ही मैं रात का खाना बनाऊँगी। तो ये देखिए यहाँ पर गरम गरम प्याज के साग के पकोड़े बन रहे हैं और ठंड में चाय पकोड़े का तो मज़ा ही कुछ अलग होता है। वैसे तो मैंने ये दिन में ही बनाने के लिए सोचा था, लेकिन फिर मैं ऊपर से आई तो थोड़ा सा आराम करने लगी, फिर उसके बाद कब इवनिंग हो गया पता ही नहीं चला। तो यहाँ पर देखिए बच्चे सॉस के साथ खा रहे हैं और फिर हमने चाय पहले ही पी लिया। और यहाँ पर देखिए मैं और मेरे हस्बैंड भी हम अभी हम लोग यहाँ पर मिलकर खाते हैं। और हम लोग अभी यहाँ पर टीवी भी देख रहे हैं। और बच्चे ना कपड़े चेंज कर लिए थे क्योंकि इनको थोड़ा सा अजीब लग रहा था, इतना ये लोग खेले हैं कि ये लोग खेल खेल के बहुत ज़्यादा ये थक गए हैं। तो बस कपड़े वगैरह चेंज करके फिर ये लोग अभी पकोड़े खा रहे हैं। और यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक अच्छे से नए वीडियो के साथ।